बचपन से लेके आज तक साल में मैंने एक दिवाली देखी थी, लेकिन ये साल में दूसरी दिवाली मैंने देखी है और दिवाली से बढ़ कर के लोगों ने जो है सेलिब्रेट किया है इस दिन को, एक ऐतिहासिक दिन।
बिल्कुल।
ये हमारे इतिहास में लिखा जाएगा इस 22 जनवरी के दिन को, जिस दिन ये जो स्थापना जो वहाँ पे हुई है, काफ़ी लोगों में खुशी की लहर थी, बहुत ज़्यादा लोग खुश हैं और बस कर दिया, शहीद कर दिया तो वहीं पे मंदिर बनाते ना। आपने मौका दे दिया, अब तो मुस्लिम पक्ष के लोग मतलब वो अभी तो रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि यार जगह खाली है, हमें बनाने दो वहाँ पे। तो वहाँ पे क्यों नहीं मंदिर बना? कहीं ना कहीं ये भी जो है लोगों की आस्था के साथ सब लोगों को इस चीज़ का नहीं है, पता भी नहीं है, लेकिन
मतलब हो सकता है कि आगे इस बात को ज़्यादा हवा लग सके।
हाँ, हवा लग सकती है। इतना बेशर्म आदमी जो कल तक ये बोल रहा था कि ये आतंकवादी चैनल है, ये फलाना ये है, तो वो बंदा, वो जलील आदमी, खुदगर्ज आदमी उस चैनल को जो है बाइट दे रहा है और वो बाइट मैंने डिलीट नहीं की है, वो बाइट अभी भी है।
अपलोड नहीं की होगी।
सर ऐसी क्या बात है, मैं अपना फर्ज निभाता हूँ सर, कौन क्या करता है क्या नहीं करता मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है।
अपलोड भी किया आपने? जी।
मैं अपना काम करता हूँ, मेरा काम दिखाना है और मैंने अगर मैं वीडियो नहीं भी चलाता मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता, मेरे को कोई पूछ नहीं सकता कि आपने वीडियो नहीं चलाई, ना ही वो व्यक्ति पूछ सकता है कि भाई साहब तूने मेरी वीडियो क्यों नहीं चलाई, क्योंकि मैं मालिक हूँ, मैं चलाऊं ना चलाऊं वो मेरी मर्जी है, लेकिन मैं अपना काम जानता हूँ, मैं अपना फर्ज जानता हूँ, मैंने चलाई और वो वीडियो जो है ना वो आपके मुंह पे एक तमाचा है।
नहीं चलाई। वीडियो क्यों नहीं चलाई?
वहाँ पे माफीनामा लिख के दिया है। विनीत भाई दो चीजें होती हैं कोर्ट में, जब कोई आप कोई भी मतलब कुछ इस तरह का करते हो, क्राइम करते हो, तो आपको कम सजा जो होती है उसमें आपको ऑप्शन होता है कि सजा के साथ में आपको फाइन भी भरना पड़ता है या सजा या फाइन होता है, ये दोनों चीजें होती हैं।
जी। जी।
तो मैटर छोटा था, फाइन या सजा, फाइन आपने भर दिया, आप मुजरिम बन गए नहीं बने। कुत्ते भौंकते हैं और हाथी अपनी चाल में चलते हैं, हम वही चाल चलते हैं, लेकिन थोड़ा सा आईना दिखाना जरूरी होता है। भाई साहब अभी टाइगर जिंदा है। तो से बढ़ के लोगों में एक जोश था, एक उत्साह था और मेरे को लगता है हर साल जो है इस दिन को बनाया जाना चाहिए क्योंकि एक इतिहास है और इतिहास को मतलब हर साल याद किया जाना चाहिए कि हमारे इस दिन में जो है ये शुभ कार्य हुआ है।
बिल्कुल।
कहीं है, लेकिन एक गुलदस्ते की तरह हम सारे सारी कम्युनिटीज के लोग, सारे इतनी सारी कम्युनिटीज हैं, इतनी सारी भाषाएं, फिर भी हम एक हैं, एक भारत देश है, अखंड भारत हमारा है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो कहीं ना कहीं ये जो पॉजिटिव तरीके से जो लोग बात करते हैं, इनकी बात को जो है पूरा मान सम्मान जो है वो देना चाहिए। कुछ एक
Samiksha News Network देखने वाले सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन और स्वागत। जैसे कि आपने कल 22 जनवरी एक ऐतिहासिक दिन बना और रामलला की हुई वापसी, और कहीं ना कहीं हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने रामलला से माफी भी मांगी कि मुझे माफ करिएगा कि इतना समय लग गया आपको टेंट से एक मंदिर तक लाने में। और कहीं ना कहीं उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का भी शुक्रिया अदा किया कि उन्होंने राम मंदिर की जो परमिशन दी, जो ऑर्डर निकाला, और कहीं ना कहीं तमाम जो कल प्राण प्रतिष्ठा में पूरे विश्व में प्राण प्रतिष्ठा को लेकर रामलला के वेलकम किया गया। इसी सिलसिले में हमारे साथ हमारे सहयोगी, हमारे पत्रकार भाई Arfaz Ahmed Daing हमारे साथ इस समय मौजूद हैं। इनसे जानते हैं इनका क्या अनुभव रहा कल के दिन को लेकर। पहले तो आपका स्वागत है अरफाज जी।
शुक्रिया वनीत भाई, शुक्रिया आपका हमारे साथ।
क्या कहना चाहेंगे कल के लिए, कैसा आपका अनुभव रहा, कैसे आपने सब देखा होगा, लाइव चल रहा था और क्या कुछ देखा आपने, क्या कुछ अनुभव रहा इस चीज को देखकर एज ए पत्रकार?
वनीत भाई, बचपन हाँ, बचपन से लेकर आज तक साल में मैंने एक दिवाली देखी थी, लेकिन ये साल में दूसरी दिवाली मैंने देखी है और दिवाली से बढ़ कर के लोगों ने जो है सेलिब्रेट किया है इस दिन को, एक ऐतिहासिक दिन।
बिल्कुल।
ये अ, हमारे इतिहास में लिखा जाएगा इस 22 जनवरी के दिन को, जिस दिन अ, ये जो स्थापना जो वहाँ पे हुई है, काफ़ी लोगों में खुशी की लहर थी, बहुत ज़्यादा लोग खुश हैं और हम सबको मुबारकबाद देते हैं कि जो उनकी आस्थाएं थी, जो उनका मतलब इसके साथ एक जुड़ाव था, वो कहीं ना कहीं जो है एक मुकम्मल रूप से जो है पूरा हुआ है।
जी। तो जैसे कि हमने कब, कल जब हम कवरेज कर रहे थे, लोगों से सवाल कर रहे थे, तो हमने ये भी जानने की कोशिश की कि सिर्फ आज ही के दिन आप मनाएंगे या हर साल 22 जनवरी को मनाया जाएगा। तो उनका यही कहना था कि हम हर साल पहले एक दिवाली मनाते थे, अब दो दिवाली, और दिवाली से भी बढ़कर,
दिवाली से बढ़ के, बिल्कुल दिवाली से बढ़ के लोगों में एक जोश था, एक उत्साह था और मेरे को लगता है हर साल जो है इस दिन को मनाया जाना चाहिए क्योंकि एक इतिहास है और इतिहास को मतलब हर साल याद किया जाना चाहिए कि हमारे इस दिन में जो है ये शुभ कार्य हुआ है।
बिल्कुल। तो एक और चीज जानना चाहेंगे आपसे कि जैसे कि लगातार जो अलग-अलग समुदाय के लोग हैं, मुस्लिम कम्युनिटीज की बात करेंगे, ईसाई कम्युनिटीज की बात करेंगे, सबने वेलकम किया, सिख कम्युनिटी की बात करेंगे, सबने वेलकम किया। उन जो जिन्होंने इसका वेलकम किया, उन जनता को अरफाज डैंग जी क्या कहना चाहेंगे?
नहीं, बड़ी अच्छी बात है। देखो हमारा भारत देश जो है ये गुलदस्ता है, यहाँ पे किसी एक कम्युनिटी के लोग नहीं होते, यहाँ पे विभिन्न कम्युनिटीज के लोग अपने अपने मतलब थोड़ी थोड़ी दूरी पे, 2-4 किलोमीटर की दूरी पे जाएंगे ना, तो मतलब अगर हम जम्मू में अभी हैं तो जम्मू में डोगरी बोली जाती है और जम्मू से अगर हम अखनूर चले जाएंगे वहाँ पे डोगरी का एक अलग ही मतलब बोलचाल का तरीका होगा।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, पहनावा अलग हो जाता है।
सांबा कठुआ जाएंगे वहाँ पे अलग होगा, बिलावर जाएंगे वहाँ पे अलग होगा, रामबन जाएंगे वहाँ पे भी डोगरी बोली जाती है, लेकिन वहाँ का बोलचाल का तरीका थोड़ा अलग होता है। तो ये कहीं ना कहीं है, लेकिन एक गुलदस्ते की तरह हम सारे सारी कम्युनिटीज के लोग, सारे इतनी सारी कम्युनिटीज हैं, इतनी सारी भाषाएं, फिर भी हम एक हैं, एक भारत देश है, अखंड भारत हमारा है।
बिल्कुल बिल्कुल,
तो कहीं ना कहीं ये जो पॉजिटिव तरीके से जो लोग बात करते हैं, इनकी बात को जो है पूरा मान सम्मान जो है वो देना चाहिए। कुछ एक लोग होते हैं नेगेटिव और वो हर कम्युनिटी में होते हैं, उनको ज़्यादा तरजीह ना देनी ना ज़रूरत होती है और ना देनी चाहिए।
तवज्जो देने की जरूरत ही नहीं है।
बाकी मैक्सिमम लोग यही चाहते हैं कि हम सब जो हैं भाईचारे से, प्यार मोहब्बत से रहें। लेकिन कुछ सियासी लोग जो होते हैं, अब अगर हम बात करें आ, ये जो आ, मतलब राम मंदिर वहाँ पे बना, ये जो इतिहास बना, अभी भी कहीं ना कहीं इसमें लूप होल रखा गया है। जहाँ पे बाबरी मस्जिद को ध्वस्त किया गया, जहाँ पे बाबरी मस्जिद को शहीद किया गया, और सालों साल वो केस चलता रहा कि यहाँ पे रामलला का जन्म हुआ, यहाँ पे बाकी सारी चीज़ें हुई, यहाँ पे ये मस्जिद नहीं थी, ये मंदिर था। लेकिन अब मंदिर जो जहाँ पे बनाया गया है वो उस जगह से, उस मस्जिद वाली जगह से तीन किलोमीटर की दूरी पे बनाया गया है।
जी।
तो कहीं ना कहीं एक लूप होल छोड़ दिया है फिर से आने वाले समय में जो है एक मौका दे दिया है सियासत को कि यार अगर यहाँ पे मंदिर आपने बनाया नहीं तो मस्जिद हमें बना बनाने दीजिए।
मतलब मस्जिद आपका कहना है मस्जिद वहां से क्यों हटाई गई और अगर मंदिर इतनी दूर बनाना ही था, ये आपका कहना है?
बिल्कुल, मेरा कहना क्या है सर, लोग बात कर रहे हैं, मुस्लिम पक्ष के लोग, मुस्लिम पक्ष के लोग
मगर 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 मज, मगर मगर बाबरी मस्जिद भी बनाई जा रही है वहां पे, आपको ये भी पता होगा।
इशू कहाँ पे था?
इशू जहां पे बाबरी मस्जिद थी पहले बनी हुई थी जहां पे।
बिल्कुल, हाँ, तो जब आपने उसको ध्वस्त कर दिया, शहीद कर दिया, तो वहीं पे मंदिर बनाते ना।
जी।
आपने मौका दे दिया, अब तो मुस्लिम पक्ष के लोग मतलब वो अभी तो रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि यार जगह खाली है, हमें बनाने दो वहां पे। तो वहां पे क्यों नहीं मंदिर बना? कहीं ना कहीं ये भी जो है लोगों की आस्था के साथ सब लोगों को इस चीज का नहीं है, पता भी नहीं है, लेकिन
मतलब हो सकता है कि आगे इस बात को ज्यादा हवा लग सके,
हाँ, हवा लग सकती है, कहना एक लूप होल छोड़ दिया है तो हाँ, बन सकता है बिल्कुल।
सियासती मुद्दा बन सकता है। तो इससे हटकर एक बात पे आऊंगा आपसे, लगातार हम आपको देखते रहते हैं, आप रिपोर्ट कर रहे होते हैं, न्यूज़ को, खबर को ब्रेक कर रहे होते हैं, लोगों की समस्याओं को प्रशासन तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। तो खुद जब Arfaz Ahmed Daing अपने फेसबुक पेज पे कुछ चीज़ें ऐसी डालता है, वो लगता है कि Arfaz Ahmed Daing को कोई परेशानी चल रही है। आखिरकार क्या चीज़ें हैं वो लगातार हम देख रहे हैं कुछ दिनों से, आप कोई ना कोई छोटी छोटी वीडियोस अपनी डाल रहे हो, उसमें आप कुछ बोलते हुए नजर आ रहे हैं, क्या मसला क्या है आखिरकार, क्या परेशानी आपको लग रही है उसमें?
नहीं, परेशानी कुछ नहीं है। कुछ लोगों को लगता है कि मतलब वो कहते हैं ना, कुत्ते भौंकते हैं और हाथी अपनी चाल में चलते हैं, हम वही चाल चलते हैं। लेकिन थोड़ा सा आईना दिखाना ज़रूरी होता है, भाई साहब अभी टाइगर जिंदा है। तो वैसा कुछ भी नहीं है, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। परेशानियां हमने बहुत सारी झेली भी हैं, तो आगे भी आती रहेंगी। वो रब की आजमाइश होती है और साफ सुथरा इंसान जो होता है उसको किसी बात का डर या किसी बात की घबराहट नहीं होती है। घबराहट या डर उन लोगों को होता है जो मतलब चापलूस लोग होते हैं या ज़रूरत से ज़्यादा जो है वो वक्ती जो हुकूमत होती है या जो पॉलिटिकल पार्टीज़ होती हैं उन पे ज़्यादा भरोसा करते हैं कि हम इनकी चाटुकारिता कर रहे हैं, इनके तलवे चाट रहे हैं। तो हमें कोई कुछ कर नहीं सकता है, हमें हमारे खिलाफ कोई भी कार्रवाई नहीं हो सकती है, या हम किसी दूसरे पे कोई भी आरोप लगा देंगे तो लोग एकदम से मतलब उसके खिलाफ हो जाएंगे, या कानून उसके खिलाफ हो जाएगा, या उसको मतलब सीधा फांसी चढ़ा देंगे बिना पूछताछ के, बिना कुछ देखे सुने। तो वो कहीं ना कहीं एक जजमेंटल हो जाते हैं। तो मैं उन्हीं को थोड़ा एक मतलब एक मैं हूं नहीं उस काबिल, लेकिन मैं एक लेसन देने की कोशिश करता हूँ, भाई साहब सबके लिए सब कुछ होता है, कानून भी सबके लिए होता है, गरीब के लिए भी, अमीर के लिए भी, छोटे बड़े सबके लिए होता है। वैसे ही लोगों की जो भावनाएं होती हैं, लोगों का सोच विचार, क्योंकि हमें भी पसंद करने वाले लोग हैं, ऐसा नहीं है कि आप ही आप हो, सबके साथ कोई ना कोई जुड़ाव होता है।
तो पिछले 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 साल की बात करें तो पिछले साल आप विवाद में भी रहे, आप हम जानते हैं सब, और पूरा जम्मू कश्मीर जानता है कि किस तरीके से आपके घर में रेड्स भी पड़ी और किसी एक एम्प्लॉय की वजह से आपके ऊपर निशाना साधा गया, आपके ऊपर भी उंगलियां उठी, जिसमें सुप्रीम अपना ऑनरेबल कोर्ट ने आपको बेल भी दे दी, सब कुछ हो गया वहां पर। तो उसके बावजूद भी अभी भी कुछ आपके साथ कोई ऐसी बात हो रही है, या वो तो एजेंसीज का काम है, तो किसी का मतलब नहीं बनता इसमें तवज्जो देना, इसमें बात करना।
नहीं, आपको अच्छा लगता है आप कीजिए, बात नहीं करनी चाहिए, लेकिन आपको ठीक लगता है आप कीजिए। आपको आपके इल्ज़ाम लगाने से अगर कोई मुजरिम बन जाता है, हालांकि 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 देखिए, नाम लेना या ना लेना ये कोई वो नहीं होता, क्योंकि हम नाम नहीं ले रहे हैं या मैं नाम नहीं ले रहा हूँ, इसका मतलब ये नहीं है कि उस आ, उस एक शख्स को या उन लोगों को पता नहीं लग रहा है कि मैं किसकी बात कर रहा हूँ।
नहीं, आपका नाम नाम लेकर बोल रहा है कोई क्या? आपका नाम लेकर बोल रहा है कोई क्या? जी।
नाम लेना कोई बड़ी बात नहीं होता है, लेकिन आप किसी को मतलब ये सोच रहे हो कि मेरे बोलने भर से वो मुजरिम बन जाएंगे, आप खुद मुजरिम बन चुके हो, कोर्ट के ऑर्डर्स आपके खिलाफ आए हैं, आपने वहां पे माफीनामा लिख के दिया है। विनीत भाई, दो चीजें होती हैं कोर्ट में, जब कोई आप कोई भी मतलब कुछ इस तरह का करते हो, क्राइम करते हो, तो आपको कम सजा जो होती है उसमें आपको ऑप्शन होता है कि सजा के साथ में आपको फाइन भी भरना पड़ता है या सजा या फाइन होता है, ये दोनों चीजें होती हैं।
जी। जी। जी।
तो मैटर छोटा था, फाइन या सजा, फाइन आपने भर दिया, आप मुजरिम बन गए नहीं बने? आप बताइए।
नहीं नहीं, फाइन भर दे तो मुजरिम बन गए।
मुजरिम बन गए, कोर्ट ऑर्डर है, तो आप दूसरों को मुजरिम, मतलब आप बोलते हो कि मुजरिम मुजरिम, लेकिन वो मुजरिम है नहीं भाई साहब, आप मुजरिम बन गए हो, कोर्ट ऑर्डर्स आपके खिलाफ आए हुए हैं।
वो ऑर्डर जो है वो आप साथ में देख भी रहे होंगे स्क्रीन पर कि जो अरफाज जी जिन जिस ऑर्डर की बात कर रहे हैं, जो फाइन जो कोर्ट ने किया है वो भी साथ में आप देख ही रहे होंगे दर्शक। साथ ही साथ आप अपने राय भी कमेंट बॉक्स में रखिएगा और इस वीडियो को साथ ही साथ शेयर भी करते जाइएगा। अरफाज जी, जो विवाद में रहें, जो हमेशा एकता की बात करते हों, मगर कहीं ना कहीं अंदर से कुछ और छवि हो, वो इंसान कैसा होता है?
दोगला, उसको तो हम दोगला ही कहेंगे ना, मुंह पे कुछ पीछे कुछ। आप मतलब आपके सामने हैं तो आपके हैं, आपके पीछे हैं तो विनीत कौन है? तो ऐसा नहीं होना चाहिए। स्टैंडर्ड होता है हर इंसान का और वो स्टैंडर्ड मेंटेन करना चाहिए इंसान को। ये नहीं है कि जब आपके ज़रूरत अनुसार कोई आपके साथ चल रहा है तो वो आपका बहुत क्लोज है, आप उसके लिए जान दे सकते हैं, लेकिन जब वही व्यक्ति कोई मन मुटाव होता है या कुछ होता है तो वही आपका सबसे बड़ा दुश्मन हो जाता है, ऐसा नहीं होना चाहिए। और दूसरी बात, उन लोगों को काफ़ी मतलब वो कहते हैं कि यार पेट में दर्द होता है, ये होता है, मरोड़ पड़ते हैं, मरोड़ तो आप लोगों के पेट में पड़ते हैं जो लो रोज़ आ जाते हो सामने, और ये भी सोचते हो कि यार अब ये दूसरे दिन आ जाएंगे। मैं तो कहता हूँ भाई साहब आप भी आइए, आप जवाब दीजिए। अब तो हम सबूतों के साथ आए हैं, कोर्ट ऑर्डर्स के साथ आए हैं, आप दीजिए, इसको डिफेंड कीजिए। आपने पहले जो वीडियो चले, आपने कहा कि ये झूठ था, फ्रॉड था, प्रोपोगंडा था। बहुत सारी वीडियोस उन्होंने की, उसमें उन्होंने कहा कि हमने जब चैनल के ओनर से बात की, उन्होंने वीडियोस डिलीट कर दी क्योंकि ये फेक थी स्टोरी।
जी।
अब मेरे को बताइए, आप फिर से वीडियो कीजिए, मुझे मत बताइए, लोगों को बताइए। जनता से बड़ी अदालत कोई नहीं होती है।
जी।
आप जनता को बताइए, ये जो हम कर रहे हैं या ये जो एविडेंस हमको दिखा रहे हैं, कोर्ट ऑर्डर्स दिखा रहे हैं, ये फेक हैं, ये झूठे हैं, ये आप मुजरिम बने हो कि नहीं बने हो। आप नेक्स्ट वीडियो में ना फिर से एक वीडियो बना लेना। आप बड़े सीनियर पत्रकार हो, आप दूसरों को हदायतें देते हो ना, आप पहले खुद कुछ सीख के आया करो कि आपको क्या बोलना है, क्या नहीं बोलना है। और जो चीज़ें सच होती है ना, सच छुपता नहीं है आपके बोलने भर से कि हाँ जी झूठ है, ऐसा कुछ नहीं है, वीडियो डिलीट हो गई, तो भाई साहब आप भी करवा लो वीडियो डिलीट। कितनी सारी वीडियो डिलीट करवाओगे, कहाँ कहाँ तक जाओगे, सच छुपता नहीं है।
सच कभी सच कभी छुपता नहीं है, सच सामने आ जाता है कहीं ना कहीं।
सामने आ जाता है।
Arfaz Daing जो है, हमने सोचा कि जी,
भाई ये ऐसे लोग हैं, आपको कोई इज्जत मान कदर करता है, आपका नाम चल रहा है, आपको कोई बोलता है यार आप मेरी दुकान पे आइए, मेरे किसी शोरूम में आइए, ओपनिंग कीजिए, वो उसके दो कारण होंगे जो आपको बुलाएगा। एक होगा कि आपका अच्छा मतलब लोगों में रेपुटेशन है, दूसरा ये भी होगा कि चल भाई, भाई आएगा, इसको मैं इज्जत दूंगा, रिस्पेक्ट करूंगा, तो ये कम से कम वो जो वीडियो होगा वो अपने पेज पे चलाएगा।
जी।
ये इतने बेशर्म और मतलब ये इतने जलील लोग हैं ना, जिस दिन मैं अंदर हुआ था ना, उसके दूसरे दिन ये भाई साहब चीफ गेस्ट गए एक जगह पे, चीफ गेस्ट गए, गाना रिलीज था।
जी।
उस गाने वाले ने बेचारे ने क्या किया, वो भी अनजान था कोई, उसने सोचा मैं बड़े एक journalist को ला रहा हूँ, ये पता नहीं कितने मीडिया वालों को साथ में लाएगा। कोई मीडिया वाला नहीं गया, वो मीडिया वाला भाई साहब चला गया वहां पे। मेरे लड़के गए, क्योंकि मैं काम में था तो मैं नहीं जा पाया। अब भाई एक दिन अंदर रहा हूँ तो दूसरे दिन फैमिली में भी तो रहूंगा, मैं नहीं आ पाया।
बिल्कुल।
मेरे लड़के गए, उन्होंने वहां पे वीडियोस कवर किया। इतना बेशर्म आदमी जो कल तक ये बोल रहा था कि ये आतंकवादी चैनल है, ये फलाना ये है, तो वो बंदा, वो जलील आदमी खुदगर्ज आदमी उस चैनल को जो है बाइट दे रहा है और वो बाइट मैंने डिलीट नहीं की है, वो बाइट अभी भी है।
अपलोड नहीं की होगी।
सर ऐसी क्या बात है, मैं अपना फ़र्ज़ निभाता हूँ सर, कौन क्या करता है क्या नहीं करता मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है।
अपलोड भी किया आपने? जी।
मैं अपना काम करता हूँ, मेरा काम दिखाना है और मैंने अगर मैं वीडियो नहीं भी चलाता मेरे को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मेरे को कोई पूछ नहीं सकता कि आपने वीडियो नहीं चलाई, ना ही वो व्यक्ति पूछ सकता है कि भाई साहब तूने मेरी वीडियो क्यों नहीं चलाई, क्योंकि मैं मालिक हूँ, मैं चलाऊँ ना चलाऊँ वो मेरी मर्जी है, लेकिन मैं अपना काम जानता हूँ, मैं अपना फ़र्ज़ जानता हूँ, मैंने चलाई और वो वीडियो जो है ना वो आपके मुंह पे एक तमाचा है।
नहीं चलाई। वीडियो क्यों नहीं चलाई?
और वही सेम गाना जो रिलीज हुआ वो सिर्फ हमारे चैनल पे चला है, उसके ना ही उस चैनल पे चला है ना ही उसके खुद के पेज पे चला है। ये होगी एक बात। दूसरी बात होगी जो मैंने दुकान की या शोरूम की की, आपको ले गया, वो उस लालच में होगा कि चल भाई साहब एक रिस्पेक्ट होगी, दूसरा आप अपने पेज पे या चैनल पे उसको चला दोगे, प्रमोशन हो जाएगी मेरी।
प्रमोशन कर दूंगा। जी, जी, जी।
10 दिन 15 दिन वो व्यक्ति जो है वो इस बात का इंतजार करता है कि भाई साहब पेज पे, न्यूज़ पेज पे ना चढ़े तो कम से कम अपने पेज पे तो चढ़ा ही देगा।
चलाई देगा, हाँ बिल्कुल।
उस व्यक्ति ने बोला भाई साहब मैंने तो सोचा था आपके पेज पे चलेगा, अगला बंदा इतना जलील है, कहता है पच्चीस हजार रुपया दे फिर चलेगी, ऐसे थोड़ी चलती है। आप बताओ जो बंदा आपको रिस्पेक्ट दे रहा है, इज्जत दे रहा है, और आपको क्या चाहिए, पैसा ही सब कुछ है। इतने जलालत भरे तो आपके काम है, कारनामे हैं। इसके अलावा ना जाने कितनी स्टोरीज हमारे पास और भी हैं। भांडा फोड़ने को ना हम बहुत नंगा कर सकते हैं आपको, लेकिन हम करेंगे नहीं क्योंकि हम मर्यादाओं में रहते हैं, मर्यादा में रह के बात करते हैं। इसका मतलब आप ये सोचते हो कि यार हम डरते हैं आपसे, डरते हम सिर्फ उस खुदा से हैं और किसी से डरते नहीं हैं, क्योंकि हम सच्चे हैं और सच हमेशा कड़वा ज़रूर होता है लेकिन सच सामने आता ज़रूर है। छुपाने से या किसी को धमकियां देने से, दिलवाने से, या प्रेस क्लब में आप किसी को हमला करवा करवाने के लिए लाओगे, किसी को मरवाने के लिए लाओगे, तो अगले जो लोग होते हैं उन्होंने चूड़ियां नहीं पहनी होती हैं, फिर मुंह की खानी पड़ती है, फिर फोनों पे बाद में वो ना, हाँ जी इसको रखो इसको करो, क्या फांसी थोड़ी चढ़वा दिया आपने, उसने जो करना था वो तो कर ही दिया उसने आगे से, ठीक है ना। तो ये गुंडागर्दी, ये बदमाशी, ये ये नहीं चलती है। आप अपना काम कीजिए, दूसरों के लिए आप वो टीचिंग वाला काम ना कीजिए कि आप दूसरों को सिखा रहे हैं, आप अपना काम कीजिए। आपको क्या मतलब है कौन क्या कर रहा है, या आप कोई गलत काम करोगे आप ये सोचोगे आप पे कोई कानूनी कार्रवाई ना होगी, आप क्रिएटिव सर्वे की मतलब प्रमोशनें करोगे पैसा ले करके, और आपसे कोई ये भी नहीं पूछेगा भाई साहब आपने ऐसा क्यों किया, पूछेगा ना।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
अगर कोर्ट ऑर्डर आए हैं आपके खिलाफ तो खबर बनेगी ना। अगर मेरे खिलाफ बन सकती है, Arfaz Daing के खिलाफ बन सकती है खबरें, किसी के ऊपर भी बन सकती है, फिर आपको पेट में दर्द क्यों हो जाता है, क्यों मरोड़ पड़ते हैं आपको, क्या दिक्कत होती है आपको अगर आपके खिलाफ वीडियो बन जाती है, अगर उनमें कोई तथ्य नहीं है, सबूत नहीं है, आप केस कीजिए, आप थाने जाइए, आप कोर्ट में जाइए, आपको क्या तकलीफ होती है मतलब कोई वीडियो बनती है तो क्यों दर्द होता है?
नहीं, किसी किसी के ऊपर भी बन सकती है। हाँ, डेफर डेफरमेशन का केस कर सकते हो, डेफरमेशन का केस कर सकते हैं।
मैंने तो नहीं आज तो किसी को बोला वीडियो डिलीट कीजिए।
आपने चलाई होगी और भी बथेरे लोगों ने मतलब मेरी वीडियो चलाई, मेरे सब मतलब हम खाते पीते उठते बैठते साथ में, मैंने कभी किसी को नहीं बोला। आप, मैंने ये भी नहीं बोला ना चलाइए, मेरे खिलाफ कोई वीडियो नहीं चलाना, ना मैंने ये बोला कि आप डिलीट कर दीजिए। भाई साहब जो होगा वो देखा जाएगा, जब हम सच्चे हैं, मैं मेरे को कोई डर नहीं है, कोई मसला नहीं है, तो मैं क्यों डरूं, मैं क्यों वीडियो डिलीट कराऊं?
अरफा जी, आखिरी सवाल रहेगा आपसे कि जैसे कि पत्रकारिता आपको करते हुए भी काफ़ी देर हो गई अब, तो कैसे देखते हैं जो आजकल की पत्रकारिता हो रही है यहाँ पर? नेशनल मीडिया की बात नहीं करता, नेशनल मीडिया को आप साइड पे रखिए, जो यहाँ के पोर्टल्स हैं सबको आप जानते हैं, सबको पहचानते हैं, सब भाई हैं सारे, तो पत्रकारिता लगता है कि आज की डेट में वो पत्रकारिता जो होनी चाहिए, क्योंकि एक दबदबा होता था पत्रकार का, चाहे वो मैं बात करूं पुराने जो पत्रकार हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं जो लिखते थे, है ना, तो जब वो किसी डिपार्टमेंट में जाते थे वो डर जाते थे कहीं ना कहीं कि नहीं पत्रकार एक आ गया, मगर आज वो दबदबा नहीं है।
भाई हैं अपने सारे। हम्म।
लगता है आपको कि पत्रकारिता का जो वो नाम है पत्रकार, वो स्तर गिर चुका है?
स्तर स्तर गिर चुका है। नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। अभी भी बहुत सारे लोग हैं जो अच्छा काम करते हैं और हम इज्जत देखते हैं लोगों की आंखों में एक पत्रकार के लिए जो अच्छा काम करते हैं। जो चापलूसियां करेंगे, चाटुकारिता करेंगे या ऐसे काम करेंगे जो उनको नहीं करने चाहिए या धर्म प्रचारक बन जाएंगे। देखो, एक journalist अगर मतलब वो कहेगा कि मैं मुसलमान हूं तो मैं मुस्लिम धर्म की वो प्रचार करूं, मैं हिंदू हूं तो मैं हिंदू धर्म का प्रचार करूं, फिर तो जज भी बोलेगा भाई मैं हिंदू मुस्लिम हूं तो मैं हिंदू मुस्लिम की तरह मतलब जजमेंट दूं, फिर तो डॉक्टर भी बोलेगा मैं मुस्लिम हूं तो मैं हिंदू का इलाज ना करूं और हिंदू हूं तो मुस्लिम का इलाज ना करूं, फिर तो सब जगह वैसा ही सिस्टम शुरू हो जाएगा ना। तो इसीलिए हर किसी को ना एक एक जिम्मेवारी दी गई है। journalist की अपनी जिम्मेवारी है, धर्म गुरुओं की अपनी जिम्मेवारी, उनका काम है धर्म प्रचार करना, वो करते हैं, वो करते हैं, वो जजते हैं कि भाई साहब उनका काम वही है।
वो करते हैं,
लेकिन आप दूसरों के काम को भी इधर ले आओगे, फिर कल को टीके लगाने भी शुरू कर दोगे, परसों को कोर्ट में केस लड़ने शुरू हो जाओगे, नर्सों को आप मतलब एक्टिंग तो आप करते ही हो, तो करने भी मतलब जो नहीं भी करते वो भी करने शुरू हो, कहीं ना कहीं गलत है। एक फील्ड को आप पकड़ रहे हो, उसमें आप अच्छा करो, काम करो, ये गलत है। और एक journalist को तो इस तरह का मतलब नहीं होना चाहिए, लेकिन जो अच्छा काम करते हैं लोग इज्जत करते हैं, लेकिन जो नहीं करेंगे तो फिर उन पे तो उंगलियां उठती हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया अरफाज जी अपना कीमती समय देने के लिए। हमारे सहयोगी अरफाज डैंग जी हमारे साथ इस समय मौजूद हैं, आपके समक्ष रखी इनकी कुछ बातें, और हमारे दिल में भी था कहीं ना कहीं हम इनको फेसबुक पे फॉलो करते हैं, हमें भी फॉलो करते हैं, मगर कुछ वीडियोस हमने इनकी देखी जो ये खुद बोलते हुए नजर आ रहे थे, कुछ क्लिप्स इन्होंने डाली थी जिसमें ये खुद कुछ ना कुछ बोल रहे होते थे, तो हमने सोचा कि इनसे पूछा जाए आखिरकार कि क्या ऐसी बात है, ये परेशान दिख रहे हैं, क्यों ऐसी बात हो रही है। तो इन्होंने आपके सारे बातें जो हैं आपके समक्ष रखी। उन्होंने राम मंदिर को लेकर भी कुछ बातें कही, क्योंकि जो कल प्राण प्रतिष्ठा थी 22 तारीख को, 22 जनवरी को, और इन्होंने भी उसका welcome किया और कहा बहुत अच्छा। मगर कहीं ना कहीं इन्होंने एक और चीज़ भी कही कि बाबरी मस्जिद अगर हटाई गई वहां से तो राम मंदिर वहीं पर क्यों नहीं बना, उसी स्थान पर क्यों नहीं बना, उससे आगे क्यों बना। अब वो तो पॉलिटिकल विषय है, वो उसमें सुप्रीम कोर्ट बीच में इन्वॉल्व है, उसमें आप देखते हैं आगे कुछ क्या होता है, क्योंकि किसी की आस्था को ठेस नहीं पहुंचनी चाहिए, चाहे वो हिंदू धर्म हो, चाहे वो सनातन धर्म हो, चाहे वो मुस्लिम धर्म हो, चाहे वो सिख धर्म हो, चाहे वो ईसाई धर्म, कोई भी धर्म हो, तो उसको कम से कम उसके आस्था के साथ ठेस नहीं पहुंचनी चाहिए, क्योंकि ये गुलदस्ता है जम्मू कश्मीर, भारत देश जो है ये गुलदस्ता है, जहां पर विभिन्न प्रकार के लोग हर 10 किलोमीटर के आगे जाएंगे तो आपको अलग पहनावा, अलग भाषा दिखेगी। तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और ये बातचीत जो हमने की Arfaz Daing के साथ की, तो इनकी बात सुनकर भी आप अपनी राय ज़रूर कमेंट बॉक्स में रखिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और पल पल की खबर और पल पल की अपडेट के लिए जुड़े रहेगा Samiksha News Network के साथ। मेरे वीडियो journalist और मुझे विनीत कारेहलू को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।